बहुत बहुत स्वागत है आपका Padhai Karo Online पर। आज की क्लास के माध्यम से देखेंगे, आज की क्लास में हम फाइनली mgkvp का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर लेके आ चुके हैं। ये जो आपका पेपर है बच्चों, ba, bsc, bcom, bba सभी में आपके 3rd semester में आपके अनिवार्य प्रश्न पत्र के तहत आपका ये पेपर आपका कराया जाता है। तो हम पेपर की बात कर ले तो आपका human values and environmental studies का पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर है, मानव मूल्य एवं पर्यावरणीय अध्ययन का पेपर है। ये आपका co curricular course के तहत आपका यही पेपर आपका ba, bsc, bcom, bba सभी में अनिवार्य प्रश्न पत्र के तहत बच्चों यही पेपर आपका कराया जाता है। जैसा कि आपका mgkvp का एग्जाम जो था पहले आपका 16 जो है फरवरी को इसका एग्जाम लगा हुआ था, लेकिन किन्हीं कारणों से जो है एग्जाम डेट जो है चेंज हो गई और अब जो है मेरे हिसाब से 23 फरवरी को इस, इसका एग्जाम लगा हुआ है। और इसके साथ साथ जो है DBRAU का 22 फरवरी को एग्जाम लगा हुआ है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी आगरा का भी 22 तारीख को एग्जाम लगा हुआ है। उसके जस्ट एक दिन बाद जो है mgkvp का एग्जाम लगा हुआ है। इन दोनों यूनिवर्सिटी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होंगे पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर। mgkvp के लिए तो खासकर बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा, क्योंकि मैंने जो फूड न्यूट्रिशन के मैंने एक पेपर अपलोड किया था आपके फर्स्ट सेमेस्टर में, जो भी मैंने उसको सॉल्व करा था उसमें के काफ़ी पचास इसमें आपके क्वेश्चन आते हैं बच्चों। पचास में से मेरे बताए अड़तालीस क्वेश्चन आए थे, दो क्वेश्चन केवल बाहर से आए थे और पूरा का पूरा पेपर प्रीवियस ईयर के पेपर से आपका फंस गया था। इसलिए मैं अभी से रिकमेंड करूंगा कि आप इसको बिल्कुल देख के जाएंगे। और खासकर ये आपका जैसा कि मैं बात कर रहा हूँ दो तीन यूनिवर्सिटी के भी, कुछ यूनिवर्सिटी के भी एग्जाम बाकी भी है, मैं सभी यूनिवर्सिटी की बात कर रहा हूँ जिसमें आपका देखा जाए तो सभी में आपके अनिवार्य प्रश्न पत्र तहत आपका ये पेपर कराया ही जाता है, इसलिए सभी यूनिवर्सिटी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा ये पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर। यदि हम पेपर की बात कर ले तो ये पेपर जो रहेगा बच्चों आपको डेढ़ घंटे करने को इसका पेपर का समय मिलेगा। पचास क्वेश्चन इसमें आपके रहेंगे, प्रत्येक प्रश्न जो रहेंगे आपके दो दो नंबर के रहेंगे आपके mgkvp में आपके जो है इसमें हंड्रेड नंबर आपके पूरे के पूरे रहेंगे, ठीक है। ये हंड्रेड नंबर का आपका पूरा पूरा क्वेश्चन पेपर है। पिछले साल बच्चों यही पेपर आपका कराया गया था mgkvp में, यानी महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ यूनिवर्सिटी वाराणसी में यही पेपर आयोजित कराया गया था। बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा इस, इस बार के लिए। देखिए मैंने इस पर ऑलरेडी बहुत सारे मैंने वीडियो बना रखे हैं, आपके हाल ही में बहुत सारे यूनिवर्सिटी के पेपर भी हो चुके हैं, मैंने उसका भी मैंने ऑलरेडी आंसर की प्रोवाइड कर चुका हूँ। इसलिए एक बार मैं रिकमेंड करूंगा आप लोगों को कि एक बार आप प्ले लिस्ट में जाकर आप जितने भी मैंने आंसर की वाले वीडियो बनाए हैं, मैं सभी वीडियो बात नहीं कर रहा हूँ, जो मैंने आंसर की प्रोवाइड किया हुआ हूँ, जितने भी यूनिवर्सिटी के पेपर भी हाल ही में हुआ है उसका जितने भी वीडियो में मैंने आंसर की प्रोवाइड किया है उस पर आपको आंसर की लिखा दिख रहा होगा, सिंपली वही वीडियो जाकर आपको वॉच कर लेना, दो तीन वीडियो और इसके साथ में, भाई इससे बाहर आपका पेपर नहीं जाने वाला, पूरा पेपर आप सोल्व करके आओगे, इस बात की मैं गारंटी देता हूँ। चलेगा वीडियो में आगे बढ़ते हैं, उससे पहले सभी विद्यार्थी से निवेदन है, जो भी विद्यार्थी चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब करेंगे, क्योंकि मैं इस चैनल पर ba, bsc के ऑल सेमेस्टर के एग्जाम की तैयारी कराता हूं, जिसकी वजह से अपने एग्जाम में आप अच्छे मार्क्स ऑब्टेन कर सकते हैं। चलेगा प्रश्नों को हम बढ़ेंगे, क्योंकि आपका पहला प्रश्न आपका दिया हुआ है कि स्वामी विवेकानंद जी के जो है पूर्ववर्ती का क्या नाम था, यानी स्वामी विवेकानंद जी का पहले का नाम क्या था ये बताना है। बिल्कुल ऑप्शन आपके दिए हुए हैं महेंद्र नाथ या फिर नरेंद्र नाथ दत्त। बिल्कुल इसमें का बी ऑप्शन लगाइएगा, एकदम सही रहेगा। नरेंद्र नाथ दत्त जो है ये स्वामी विवेकानंद जी के पहले का नाम था, पूर्ववर्ती का नाम था। बिल्कुल इसमें का बी ऑप्शन एकदम सही।
अगला क्वेश्चन, युवा दिवस किसके जन्मदिन पर मनाया जाता है? बिल्कुल youth day is celebrated to whose birthday, बिल्कुल ये मनाया जाता है स्वामी विवेकानंद जी की जयंती पर, बिल्कुल इनके जन्मदिन पर मनाया जाता है युवा दिवस। बिल्कुल ये प्रश्न बिल्कुल आपको अपने एग्जाम में देखने को मिलेगा। और कभी कभी प्रश्न बच्चों ये भी पूछ लेता है कि युवा दिवस किस दिन मनाया जाता है, ये पूछ लेगा तो बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। 12 जनवरी को, 12 जनवरी को युवा दिवस मनाया जाता है स्वामी विवेकानंद जी के जन्मदिन पर। बिल्कुल इसमें का बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा और ये जो है 12 जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है। अगले प्रश्न में बढ़ेंगे जो कि आपका दिया होगी महाभारत युद्ध में जो है अर्जुन के सारथी कौन थे? बिल्कुल वो थे भगवान कृष्ण जी थे। पहला ऑप्शन लगाइएगा, एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है कि नर्मदा बचाओ आंदोलन स्टार्ट बाय, इसको किसने स्टार्ट किया था? बिल्कुल मेघा पाटेकर जी ने स्टार्ट किया था। पहला ऑप्शन लगाइएगा, एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन दिया होगा एक अच्छी पुस्तक जो है हजारों दोस्तों के बराबर होती है, या किसने कहा था? बिल्कुल किसने कहा था? पहला ऑप्शन दिया कि स्वामी विवेकानंद जी ने कहा था, या फिर अब्दुल कलाम, या फिर वल्लभ भाई पटेल जी ने कहा था, या फिर महात्मा गांधी जी ने कहा था। बिल्कुल ये जो कहा था एक अच्छी पुस्तक यानी one good books is worth of thousand friend says, ये जो कहा था बच्चों, ये कहा था एपीजे अब्दुल कलाम जी ने, ठीक है। इसमें का बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। एक अच्छी पुस्तक हजारों दोस्तों के बराबर होती है, ये जो है अब्दुल कलाम ने कहा था, ठीक है। इसमें का बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। फिर आपका छह नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है कि आपको अपने काम से प्यार करना चाहिए ना कि कंपनी से, या किसने कहा था? बिल्कुल भगत सिंह ने कहा था, फिर स्वामी विवेकानंद जी ने कहा था, फिर महात्मा गांधी ने, या फिर अब्दुल कलाम ने कहा था। बिल्कुल छह नंबर का क्वेश्चन का कौन सा विकल्प सही रहेगा? बिल्कुल एपीजे अब्दुल कलाम, इसमें का डी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा बच्चों। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, यह किसका नारा था? बिल्कुल ये कहा था सुभाष चंद्र बोस जी ने, नेता सुभाष चंद्र बोस जी ने कहा था। बिल्कुल सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, कौन से तत्व जो है मानव मूल्य माने जाते हैं? बिल्कुल बताने का प्रयास करेंगे सभी विद्यार्थी, कौन सा जो है तत्व मानव मूल्य माने जाते हैं? बिल्कुल सत्य, शांत भी, बिल्कुल धर्म भी है, प्रेम, अहिंसा है, उपरोक्त सभी, बिल्कुल ये सभी जो है मानव मूल्य ही हैं। बिल्कुल इसमें का जो है डी ऑप्शन लगाइएगा, उपरोक्त सभी एकदम राइट विकल्प है। अगला क्वेश्चन, नकारात्मक मूल्य क्या है? बिल्कुल negative value is, negative value क्या है बच्चों? बिल्कुल वायलेंस है, हिंसा है, ठीक है। पहला ऑप्शन लगा दीजिएगा, क्योंकि धैर्य, सच्चाई, ईमानदारी ये तो भैया पॉजिटिव वैल्यू हो गई, लेकिन यहाँ से पूछा है निगेटिव वैल्यू, तो बिल्कुल हिंसा रहेगी, वायलेंस रहेगी, वो हिंसा ही जो है निगेटिव वैल्यू है, ठीक है। पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन दस नंबर दिया हो कि सकारात्मक मूल्य, बिल्कुल the positive value is, positive value भी पूछी गई है, बिल्कुल अहिंसा भी है और धैर्य भी है, शांति भी है, ये सभी जो है पॉजिटिव वैल्यू है, इसलिए उपरोक्त सभी, बिल्कुल डी ऑप्शन लगाइएगा, उपरोक्त सभी एकदम राइट विकल्प है।
अगला क्वेश्चन, मूल्यों का प्रशिक्षण किया जाता है किसके द्वारा किया जाता है? बिल्कुल वैल्यू ट्रेनिंग इज बिल्कुल स्टार्टेड एट किसके द्वारा किया जाता है? और इसकी बात कर ले तो मूल्यों का जो प्रशिक्षण दिया जाता है बच्चों, वो विद्यालय में भी दिया जाता है, परिवार के द्वारा भी दिया जाता है और धार्मिक संस्थाओं में भी दिया जाता है। इसलिए डी ऑप्शन लगाइएगा उपयुक्त सभी, बिल्कुल इसमें का डी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा। आपका बारह नंबर पे आपका क्वेश्चन दिया होगा इंटरनेट पर सामान खरीदना कहलाता है, बिल्कुल ऑनलाइन शॉपिंग कहलाता है, सभी को पता भी होगा, बहुत ईजी प्रश्न था। अगला पर जिसमें का पहला ही ऑप्शन एकदम सही रहेगा। देखिए मैंने जो है एक इसी चैनल के नाम से मैंने एक Telegram का भी चैनल क्रिएट किया हुआ हूँ, आप उसको भी ज्वाइन कर लीजिए। आपका कोई भी वहाँ पर निजी सवाल आप मुझसे पूछ सकते हैं, क्योंकि कमेंट में आप कमेंट ज़्यादा हो जाते हैं रिप्लाई नहीं कर पाता हूँ, इसलिए स्पेशली मैंने जो है जो Telegram क्रिएट किया हुआ हूँ उस पर आप कमेंट भी कर सकते हैं। सारी मैंने सुविधा वहाँ पर अवेलेबल की हुई हैं। कोई भी आपका निजी सवाल है वहाँ पर आपको पीडीएफ वगैरह भी आपको वहाँ से मिल जाएगा, आप जाकर वहाँ से एक बार जरूर ज्वाइन कीजिएगा। फिर अगले प्रश्न बढ़ेंगे, क्योंकि तीर आपका तेरह नंबर क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, देखेंगे इसको भी कि कीटनाशक दवाएं जो है प्राकृतिक पर्यावरण को क्या पहुंचाती हैं? बिल्कुल बिल्कुल ब्रिंग लॉस, बिल्कुल इसमें का जो है बी ऑप्शन एकदम सही। जो कीटनाशक दवाएं होती है बिल्कुल प्राकृतिक को जो है नेचर को जो है हिसाब से देखा जाए तो हानि ही तो पहुंचाती है, बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन फिर आपका दिया होगा ह्यूमन वैल्यूज यानी मानवीय मूल्य क्या है? बिल्कुल बताने का प्रयास करेंगे सभी लोग। यदि हम मानवीय मूल्य की बात कर ले तो सत्य, ईमानदारी, आत्मनिर्भरता ये सभी जो है मानवीय मूल्य ही हैं, इसलिए डी ऑप्शन लगाइएगा, उपयुक्त सभी एकदम राइट विकल्प रहेगा। अगला क्वेश्चन मूल्यों का आधार है, बिल्कुल बताने का प्रयास करेंगे सभी विद्यार्थी। मूल्यों का आधार क्या है, यानी basis of value are social base भी है और फिलोसफर देखा जाए तो फिलोसफिकल बेस भी है और साइकोलॉजिकल बेस भी है, बिल्कुल डी ऑप्शन लगाइएगा, ऑल ऑफ एबव, उपरोक्त सभी इसमें का राइट विकल्प है। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ कि एक भारतीय नागरिक के रूप में हमें क्या करना चाहिए? भ्रष्टाचार का विरोध भी करना चाहिए, बिल्कुल। पर्यावरण संरक्षण भी करना चाहिए, बिल्कुल ये भी करना चाहिए। धोखाधड़ी नहीं करनी चाहिए, बिल्कुल। इसलिए आपको डी ऑप्शन लगाना है, उपरोक्त सभी, ये सभी जो है हमें एक भारतीय नागरिक के रूप में करना चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि सदा जीवन उच्च विचार किसका मानव मूल्य है? बिल्कुल बताने का प्रयास करेंगे सभी लोग। स्वामी विवेकानंद जी का है, फिर महात्मा गांधी जी का है, या फिर रविन्द्रनाथ टैगोर या फिर भगत सिंह जी का है, किसका है? बिल्कुल महात्मा गांधी लगाइएगा, इसमें का बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा सत्रह नंबर क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है अट्ठारह नंबर कि ए क्यू किसकी गुणवत्ता से संबंधित है? बिल्कुल इसका कभी कभी बच्चों क्या होता है कि इसका फुल फॉर्म भी पूछ लेता है, इसका फुल फॉर्म इसका क्या होता है ये भी आपको देख लेना है। ए से होता है एयर, ए क्यू आई का मतलब क्या होता है बच्चों? ए से होता है एयर और क्यू से होता है क्वालिटी, क्वालिटी होता है और आई से होता है इंडेक्स, एयर क्वालिटी इंडेक्स। यानी जाहिर सी बात ये वायु से संबंधित है, तो जाहिर सी बात है यहाँ से पूछा कि ए क्यू आई किसकी गुणवत्ता से संबंधित है? बिल्कुल वायु की है, एयर से संबंधित है, इसलिए पहला ऑप्शन लगाइएगा एकदम सही रहेगा। इसका फुल फॉर्म आपको देख लेना है, बिल्कुल आपको अपने एग्जाम में देखने को मिल सकता है।
अगला क्वेश्चन भी आपका उन्नीस नंबर दिया हुआ है कि भारत में भ्रष्टाचार जो है कहाँ कहाँ देखने को मिलता है। यदि हम इसकी बात कर ले तो बिल्कुल देखा जाए तो राजनीति में भी देखने को मिलता है, व्यवसाय भी है, नौकरी में भी, सभी कहीं ना कहीं देखा जाए तो भ्रष्टाचार सभी जो है विराजमान है, इसलिए डी ऑप्शन लगाइएगा उपरोक्त सभी में, ठीक है, सभी कहीं देखा जाए तो भ्रष्टाचार देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन बीस नंबर दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से जो है कौन सा सोशल मीडिया का भाग नहीं है। बिल्कुल, यानी which are the following is not the part of social media. बिल्कुल देखिए फेसबुक जानते होंगे, चलाते होंगे आप लोग, तो फेसबुक तो देखा जाए तो सोशल मीडिया ही है, इस पर सभी फ्रेंड आकर देखा जाए तो जुड़ते हैं, ठीक है। लेकिन इंस्टाग्राम देखा जाए तो ये भी आपका सोशल मीडिया है, और जो है व्हाट्सएप भी सोशल मीडिया है, लेकिन वीडियो कॉल बच्चों, वीडियो कॉल कोई भी सोशल मीडिया नहीं है, इसलिए इसमें का कौन सा विकल्प सही रहेगा? बिल्कुल सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है कि अब्दुल कलाम के अनुसार जो है शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए, कैसा होना चाहिए, यानी अकॉर्डिंग टू अब्दुल कलाम में the main objective of education is, बिल्कुल मोरल यानी मोरल डेवलपमेंट होनी चाहिए, नैतिक विकास होनी चाहिए, बिल्कुल पहला ऑप्शन लगाइएगा, क्योंकि अब्दुल कलाम जी के अनुसार जो है शिक्षा का जो उद्देश्य होना चाहिए वो होना चाहिए नैतिक विकास, ठीक है, पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन फिर आपका दिया हुआ है कि उठो जागो ना रुको जब तक कि लक्ष्य ना मिल जाए, या किसने कहा था? यदि हम इसकी बात कर ले बच्चों, बाईस नंबर आपका क्वेश्चन आपका ये दिया हुआ, ठीक है, ये कहा था स्वामी विवेकानंद जी ने, बिल्कुल सी ऑप्शन लगाइएगा, एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन दिया हुआ कि एपीजे अब्दुल कलाम जो है यानी जाने जाते हैं, मिसाइल मैन के नाम से जाने जाते हैं, सभी को पता भी होगा। सरदार वल्लभ भाई पटेल जो है लौह पुरुष के नाम से जाना जाते हैं, ठीक है, इसलिए जो है इसमें का बी ऑप्शन लगाइएगा, यानी APJ Abdul Kalam missile man के नाम से जाने जाते हैं, बिल्कुल बी ऑप्शन एकदम सही। अगला क्वेश्चन आपका दिया कि सोशल मीडिया किससे बढ़ावा देता है? बिल्कुल सोशल मीडिया बच्चों जो है साइबर बुलिंग को बढ़ावा देती है, बिल्कुल इसमें का जो है आप लगाइएगा बी ऑप्शन लगाइएगा, एकदम सही रहेगा। देखा जाए तो अपराध को बढ़ावा देती है, लेकिन सोशल मीडिया देखा जाए तो साइबर बुलिंग उसी के अंतर्गत सभी आ जाती हैं, ठीक है, इसमें का जो है आप बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा, बी ऑप्शन लगा दीजिएगा। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि पर्यावरणीय शिक्षा में किसकी शिक्षा दी जाती है? बिल्कुल देखा जाए तो पर्यावरण समस्याओं की भी शिक्षा दी जाती है, पर्यावरण का ज्ञान भी की शिक्षा दी जाती है, और पर्यावरण प्रबंधन क्या होता है इसकी भी शिक्षा दी जाती है, इसलिए सभी ऑप्शन एकदम राइट है, इसलिए डी ऑप्शन लगाइएगा, एकदम सही रहेगा उपरोक्त तो सभी। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि भूकंप की तीव्रता जो है मापने का पैमाना है, बिल्कुल भूकंप की तीव्रता मापने का पैमाना क्या है? बिल्कुल रिक्टर स्केल है, यही लगाइएगा, ठीक है, रिक्टर स्केल ही पैमाना है उसका, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया होगा कि पृथ्वी के तापमान में वृद्धि से जो है वनस्पति का, यानी यदि पृथ्वी के तापमान में वृद्धि होती है तो इसका जो प्रभाव है वनस्पति पर कैसा पड़ेगा, ये पूछा गया क्वेश्चन में। यदि हम इसकी बात करें तो बिल्कुल पृथ्वी जो है वनस्पति विहीन हो जाएगी, यानी पृथ्वी पर जो है वृक्ष नहीं रहेगी, वनस्पति नहीं बचेगी। बिल्कुल यदि पृथ्वी का तापमान बच्चों यदि अधिक हो जाएगा तो जाहिर सी बात है ना तो पेड़ पौधे उगेंगे, ना तो कुछ ही देखा जाए तो पेड़ पौधे भी सूख जाएंगे और वन अग्नि बढ़ेगी, यानी अग्नि बढ़ेगी। जाहिर सी बात है पेड़ पौधे ही ठंडक देते हैं, जब पेड़ पौधे झुरा जाएंगे यानी सूख जाएंगे तो जाहिर सी बात है ठंडी तो देखा जाए तो अधिकतर गर्मी का ही प्रकोप रहेगा, इसलिए देखा जाए तो डी ऑप्शन लगाइएगा। यानी पृथ्वी के तापमान में वृद्धि से वनस्पति पर क्या प्रभाव पड़ेगा, बिल्कुल पृथ्वी की वनस्पति विहीन भी हो जाएगी, पेड़ पौधे सूख भी जाएंगे, ये भी होगा, बिल्कुल वन अग्नि बढ़ेगी, बिल्कुल डी ऑप्शन एकदम सही। अट्ठाईस नंबर दिया हो कि अभी हाल ही में जो है विश्व में कहाँ भूकंप आया था, बिल्कुल तुर्की में आया था, पहला ऑप्शन लगाइएगा। अगला क्वेश्चन, विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, बिल्कुल पांच जून को मनाया जाता है बच्चों। यह क्वेश्चन आप लिख के रख लीजिए, हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी लेता हूँ क्वेश्चन क्या आपको अपने एग्जाम में देखने को मिलेगा। विश्व पर्यावरण दिवस जो है बच्चों पांच जून को मनाया जाता है, ठीक है, आपका उनतीस नंबर क्वेश्चन था, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया कि प्रदूषित जल पीने से कौन सी बीमारी होती है, यानी प्रदूषित जल पीने से कौन सी बीमारी होती है बच्चों, दूषित जल वही हो गया, हैजा, पेचिश, अतिसार, ये सभी जो है प्रदूषित जल पीने से ही होती है, इसलिए डी ऑप्शन लगाइएगा उपरोक्त सभी, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि भारत के किस राज्य में जो है मरुस्थलीकरण के क्षेत्र जो है सर्वाधिक होते हैं, बिल्कुल सभी को पता होगा राजस्थान, ठीक है, इसमें का राजस्थान एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन दिया कि पर्यावरण संरक्षण का अर्थ क्या होता है, बिल्कुल पर्यावरण संरक्षण यानी एनवायरमेंटल प्रोटेक्टिव मीन्स क्या होता है, एकदम इसकी बात करें तो बिल्कुल कंजर्वेशन ऑफ नेचुरल रिसोर्स, बिल्कुल रिसोर्सेस, इसमें का सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा, यानी प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण, बिल्कुल आप सी ऑप्शन लगाइएगा एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन दिया कि पेड़ पौधों यानी पेड़ पौधे जो होते हैं कौन सी गैस बाहर निकालते हैं, तो इसकी बात करें तो बिल्कुल बच्चों ऑक्सीजन निकालते हैं, सभी को पता भी होगा, सी ऑप्शन लगाइएगा, कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करते हैं और ऑक्सीजन निकालते हैं, निष्कासित करते हैं। अगला क्वेश्चन दिया, दिया हुआ कि मिलेट्स की खेती के लिए आवश्यक क्या है, बिल्कुल मिलेट्स की खेती के लिए बच्चों कम उर्वरक की भूमि भी आवश्यक है, कम पानी भी है और कम समय भी, बिल्कुल डी ऑप्शन एकदम सही रहेगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन दिया कि धूल प्रदूषण रोकने के लिए उपयुक्त वृक्ष है, धूल प्रदूषण रोकने के लिए उपयुक्त वृक्ष की बात कर ले तो बच्चों अशोक भी है, पीपल भी है, नीम भी है, ये सब कहीं ना कहीं देखा जाए तो सभी धूल प्रदूषण को ही रोकते हैं। सबसे ज्यादा देखा जाए तो आपका हो गया नीम का पेड़, ठीक है।
लेकिन इस पर मैंने जो है काफ़ी मैंने रिसर्च भी किया, इसका जो देखा जाए तो इस पर गूगल पे मैंने इस पर थोड़ा सा इसका जानकारी इकट्ठा करने के लिए मैंने गूगल की भी सहायता ली। तो उसमें जो ये क्वेश्चन मेरे को इसका जो सही निष्कर्ष निकला वो निकला अशोक का वृक्ष, ठीक है। इसका पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा। वैसे तो नीम भी जो है धूल प्रदूषण को रोकता है, ये सही बात है, लेकिन अशोक का वृक्ष एकदम सही रहेगा बच्चों, पहला ऑप्शन लगाइएगा, ठीक है। ये पीपल ये सभी देखा जाए तो सभी रोकते हैं, ऐसी बात नहीं कि नहीं रोकते हैं, ये सभी धूल प्रदूषण को रोकते हैं, ठीक है। इसलिए अशोक लगाइएगा, एकदम सही रहेगा मेरे हिसाब से। कहते किसी के नोट्स या सीरीज वगैरह में क्वेश्चन दिया हुआ कौन से इसमें का विकल्प है, कमेंट के माध्यम से आप बता भी सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से अशोक ही होना चाहिए, ठीक है। अगले प्रश्न पर बढ़ेंगे कि अखबार में कौन सा विषैला तत्व होता है। जो आपके अखबार होते हैं, न्यूज़पेपर होते हैं, इसमें कौन सा विषैला तत्व होता है, ठीक है। यदि इसकी हम बात कर ले तो बिल्कुल लेड होता है, पीबी जिसे कहते हैं, पीबी लेड होता है ना, वही होता है। अगला क्वेश्चन दिया कि घर में हानिकारक विकिरण के स्रोत क्या है। बिल्कुल घर में हानिकारक विकिरण के स्रोत देखा जाए तो मोबाइल भी आपका हो गया, इंटरनेट हो गया, टीवी हो गया, मोबाइल फोन, ये सभी, इसलिए डी ऑप्शन लगाइएगा। इंटरनेट, रंगीन टीवी, मोबाइल फोन, ये सभी जो है विकिरण के ही स्रोत हैं, बिल्कुल डी ऑप्शन एकदम सही। अगला क्वेश्चन अड़तीस नंबर दिया कि वाटर पार्क में किस रासायनिक तत्व का प्रयोग होता है। यदि इसकी बात करें तो बिल्कुल किस तत्व का प्रयोग होता है बच्चों, अड़तीस नंबर, बिल्कुल क्लोरीन का प्रयोग होता है बच्चों वाटर पार्क में, याद रखिएगा, पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा। सौर ऊर्जा का प्रयोग किया जाता है, बिल्कुल थर्मल स्टोरेज में भी किया जाता है, बिजली उत्पन्न करने में भी और बैटरी चार्ज करने में भी, इसलिए डी ऑप्शन लगाइएगा उपरोक्त सभी में। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि प्रकृति में ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है, बिल्कुल सूर्य है, पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन दिया कि घरों में सजावट के लिए कृत्रिम इकोसिस्टम को कहते हैं, क्या कहते हैं बच्चों, बिल्कुल एक्वेरियम कहते हैं, लगाइएगा पहला ऑप्शन, एक्वेरियम कहते हैं। इकतालीस नंबर क्वेश्चन का पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा बच्चों। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है कि सरोवर में तेजी से वृद्धि करते हैं, बिल्कुल जलकुंभी वृद्धि करती हैं, पहला ऑप्शन लगाइएगा जलकुंभी बहुत ही तीव्र गति से बढ़ती हैं। अगला क्वेश्चन दिया कि भूतलीय प्रकोप कौन से हैं। भूतलीय प्रकोप का मतलब जिससे पृथ्वी कंपित होने लगे, जाहिर सी बात है ज्वालामुखी भी है, भूकंप भी है और भूस्खलन भी, इसलिए डी ऑप्शन एकदम सही, उपरोक्त सभी इसमें के राइट है। चिपको आंदोलन कहाँ से शुरू हुआ, बिल्कुल चिपको आंदोलन की हम बात कर ले तो बच्चों ये आपका चौवालीस नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है। चिपको आंदोलन जो शुरू हुआ था उत्तराखंड से शुरू हुआ था, ठीक है, उत्तराखंड के जंगलों से, बिल्कुल पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा उत्तराखंड। अगला क्वेश्चन एपीजे अब्दुल कलाम का कहना था कि शिक्षा होनी चाहिए, कैसी होनी चाहिए, बिल्कुल एक्टिविटी भी होनी चाहिए बेस्ड, और वैल्यू बेस्ड भी होनी चाहिए और मेमोरी बेस्ड भी होनी चाहिए, बिल्कुल उपयुक्त सभी इसमें करेक्ट विकल्प है। क्रिया विधि आधारित भी होनी चाहिए, मूल्य आधारित भी होनी चाहिए और स्मृति आधारित भी होनी चाहिए, इसलिए डी ऑप्शन एकदम सही रहेगा।
यानी ह्यूमन इफोर्ट, यानी मानव चेष्टा करता है, मानव चेष्टा करता है, क्या करता है बच्चों? पर्यावरण को अपने अनुकूल बनाने की चेष्टा करता है, न कि पर्यावरण के अनुकूल बनने की चेष्टा करता है। बिल्कुल पहला ऑप्शन लगाइएगा, एकदम सही रहेगा। मानव जो चेष्टा करता है पर्यावरण को अपने हिसाब से रखना चाहता है, ये कहीं ना कहीं बहुत ही खतरनाक साबित होगा आने वाले दिनों में, ठीक है। पहला ऑप्शन लगाइएगा, मानव चेष्टा करता है पर्यावरण को अपने अनुकूल बनाने की, बिल्कुल पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा। देखिए मैं आपको पुनः मैं आपको फिर याद दिला दे रहा हूँ, मैंने इस ह्यूमन वैल्यूज के मैंने ऑलरेडी प्ले लिस्ट मैंने क्रिएट कर रखा है, आप जाकर उसमें से, मैं सभी वीडियो नहीं कहूँगा, बस जितने भी मैंने आंसर की हाल ही में जो पेपर हुए हैं यूपी के बहुत सारे यूनिवर्सिटी में पेपर आपके हो चुके हैं, उसका मैंने जो आंसर की प्रोवाइड किया हुआ हूँ, जितने भी वीडियो में आंसर की लिखा है, आप जाकर सिंपली दो तीन वीडियो आप कंपलसरी आपको देख ही लेना है। आप दो तीन वीडियो ये देखने के बाद इधर दो वीडियो और देख लेते हो तो पूरा पेपर आप सोल्व करके आओगे, एक भी क्वेश्चन छूटेगा नहीं, मैं इस बात की गारंटी लेता हूँ। चलेगा, अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि सौर ऊर्जा से प्राप्त होती है, बिल्कुल यानी सौर ऊर्जा किससे प्राप्त होती है? सूर्य से प्राप्त होती है, सन से, बिल्कुल सी ऑप्शन एकदम सही। मेट्रो नगरों में जो है प्रदूषण का प्रमुख स्रोत क्या है? मेट्रो नगरों में तो बात करें जाए तो रेडियो एक्टिविटी ही है। देखा जाए मेरे हिसाब से तो पहला ऑप्शन ही एकदम सही होना चाहिए, क्योंकि मेट्रो नगरों में जो है प्रदूषण का जो प्रमुख स्रोत है बच्चों वो है रेडियो एक्टिविटी, ठीक है, पहला ऑप्शन लगाइएगा। देखा जाए तो ईंधन चलित वाहन भी हो सकता है, लेकिन यहाँ से मेट्रो नगरों में प्रदूषण का प्रमुख स्रोत मांगा है, माना है, इसमें का पूछा है। यदि जिस मेट्रो नगर में देखा जाए तो मेट्रो चलते हैं तो वाहन भी तो चलते होंगे, तो ईंधन चलित वाहन भी तो आ सकते हैं, ठीक है। तो मेरे हिसाब से बी होना चाहिए। वैसे तो मेट्रो नगरों में जो है रेडियो सक्रियता होनी चाहिए बच्चों, इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन है। मेरे हिसाब से जो है पहला ऑप्शन होना चाहिए, कौन सा ऑप्शन सही है एक बार जरूर बताना कमेंट में, ठीक है। अगले प्रश्न पढ़ेंगे कि कौन सा जो है आध्यात्मिक मूल्य है। यदि हम इसकी बात कर ले तो कौन सा आध्यात्मिक मूल्य है बच्चों? बिल्कुल यहाँ से स्पिरिचुअल वैल्यू पूछा है तो बिल्कुल शांति जो है यही आध्यात्मिक वैल्यू है, पीस, बिल्कुल पहला ऑप्शन लगाइएगा एकदम सही रहेगा। प्रबंधन एक प्रक्रिया है, बिल्कुल प्रबंधन जो है बच्चों management is a social process, बिल्कुल पहला ऑप्शन लगाइएगा, ऑप्शन इसमें का सामाजिक है, प्रबंधन जो है एक सामाजिक प्रक्रिया है, पहला ऑप्शन एकदम सही। मैंने पूरा पेपर सॉल्व करा दिया है, आशा करता हूँ आप सभी लोग देख लिए होंगे। आप प्ले लिस्ट में जाकर आप दो तीन वीडियो आपको देख लेना है, ठीक है। ये जो मेट्रो नगर वाला जो क्वेश्चन आपका बच्चों दिया हुआ है एक बार देख लेना है, मेरे हिसाब से पहला ऑप्शन सही होना चाहिए, ठीक है। कमेंट में जरूर बताइएगा इसमें का कौन सा ऑप्शन एकदम सही है। मिलता हूँ वीडियो के लिए, तब तक सभी को thank you watching this video.